anxiety हमेशा मैंने बोला वो ऐसी बला है कि उसको आप जितना फीड करोगे ना वो उतनी बड़ी होती जाएगी। फीड करना ही नहीं, वो मुझे डरा रही है कि यार तू पागल हो जाएगा। अब मैं जिस डर जाऊँ यार नहीं मैं पागल नहीं होऊंगा, मैं कोशिश करता हूँ इसको कंट्रोल करने की, वो तो और डरती जाएगी और एंग्शियस करती जाएगी आपको। उसको किल करना है, उसको अपने जड़ से ही काटना होगा। यार ठीक है पागल हो जाऊँगा, पागल हो जाऊँगा, सो what. ये आपका सोचना है, anxiety उधर ही हार मान जाती है। वही इत, ये इतनी पावरफुल स्टेटमेंट है।
वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाली सारी वीडियोस मिलती रहें।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अरसलान खान है। क्वेश्चंस अगेन लेट बना रहा हूँ ये वीडियो QnA की, तो ढेर सारे क्वेश्चन हैं, तो कोशिश करूँगा कि जल्दी जल्दी सारों को जो है ना या, या मैक्सिमम जितने हो सके उनको मैं कवर करता जाऊँ। बट क्वेश्चन शुरू करने से पहले मोस्टली जो क्वेश्चन जिससे रिलेटेड हैं उसको मैं एक मेरी तरफ से एडवाइस समझ के जो है ना आप ये कबूल करें कि जितने भी लोग हैं रमज़ान के अंदर स्पेशली anxiety का जिनको होता है कि हम रमज़ान के अंदर जो है ना इसको किस तरह कॉप अप रखें या किस तरह इसके मतलब अपनी रूटीन का सेटअप रखें या किस किस चीज़ का ख्याल रखें, तो प्लीज़ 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 कुछ भी हैवी नहीं खाना, क्योंकि रमज़ान और नो रमज़ान ना मतलब बाकी दिन नौ साल के या रमज़ान हो, कभी भी अपने स्टोमक के ऊपर बर्डन नहीं लेके आना आपने। अगर आपकी स्पेशली anxiety ट्रिगर्ड है, डजेंट मैटर कि वो माइल्ड है, स्वेयर है या मॉडरेट है, अगर है anxiety तो ख्याल रखना है कि आपका जो स्टोमक है वो रिलैक्स रहे। और अब अगर रमज़ान है, आपने अगर पूरा दिन फास्टिंग की है, तो अगर आप जाके समोसे वगैरह या पकौड़े वगैरह सडनली लेंगे, आपको तंग करेगी ये चीज़, स्टोमिक पे हैवी आएगी, रिफ्लेक्सेस क्रिएट होंगे और आपको जो है ना anxiety ट्रिगर कर सकती है। तो कोशिश ये करनी है कि बड़ा अच्छा मौका होता है जो लोग मतलब फ्रूट्स वगैरह नहीं खाते, तो ये ऐसा मौका होता है कि आप इफ्तार में टका के फ्रूट्स खाएं, ठीक है, हल्का फुल्का साथ अपना खाना खाया, या थोड़ी देर बाद जो है ना दो घंटे बाद प्रॉपर अपना खाना खाया, रोटी वगैरह ले ली, जितना भी है, तो अगेन वो भी भूख रख के वाक शाक की, सो गए, जो भी आपका बाकी दिल करे। और अगेन सहरी के अंदर कोशिश करें कि चाय वगैरह ना पिएं, क्योंकि एक तो anxiety के अंदर इंसान वैसे ही समटाइम्स हल्का फुल्का जिसके साथ भी इंसोमनिया का मसला चल रहा हो, चाय उसके लिए भी गलत और वैसे भी वो anxiety ट्रिगरिंग है।
चाय की जगह दही यूज़ करें, रोटी दही या इस तरह की चीज़ें आप वो यूज़ करें, बाकी पानी ज़्यादा पिएँ, इस चीज़ का ख्याल रखें, नहीं तो अगेन ये anxiety जो है ना आपको काफ़ी डिस्टर्ब कर सकती है। तो रमज़ान में हमसे बद परहेज़ियाँ हो जाती हैं, तो इसलिए जो है ना एक्स्ट्रा केयर करनी है, छोटी सी एडवाइस है मेरी। बाकी ये कि पहला क्वेश्चन जो है वो ये था कि मेडिसिन के विड्रॉल्स का सुना है बहुत मुश्किल होते हैं, मेडिसिन शुरू की है और मुझे ये खौफ है कि छोड़ी नहीं जाएगी। अच्छा, ये ना बड़ा कॉमन अगेन इशू रहता है हम, और इत, इतने लोगों को इतना शदीद फोबिया है ना मेडिसिन्स का। पहले मैं एक, एक बात आपसे शेयर करना चाहूँगा कि अब मेरे मेरे साथ कई लोग इन कांटेक्ट रहते हैं और मुझे इतना आइडिया ज़रूर हो जाता है कि इस टाइम जो है ना कंडीशन कितनी ख़राब है या इस टाइम इसको कि, किस तरह ये कोप अप कर सकती है। और समटाइम्स इस तरह होता है कि मैं ख़ुद से कहता हूँ, अव्वल तो आपको हमेशा साइकाइट्रिस्ट के पास जाना चाहिए, मेडिसिन और नो मेडिसिन आइदर केस आपको मतलब कंसल्ट करना चाहिए उससे जाके कि मेरे साथ ये कंडीशन है, तो कुछ शाय नहीं होना डॉक्टर के वो विज़िट करने से। तो अगर आपको anxiety डिसऑर्डर का जब भी फील हो कि मुझे मसला है, आपको लाजमी डॉक्टर को विज़िट करना है। और फिर एक फोबिया क्रिएट हो जाता है कि पता नहीं मेडिसिन, आप ऑलरेडी इतनी टफ सा लाइफ गुजार रहे हैं, anxiety ने आपकी ज़िंदगी जहन्नुम बनाई हुई है, इससे ज़्यादा क्या बुराई कर लेगी आपके साथ मेडिसिन, क्या मतलब और बुरा हो सकता है आपके साथ। तो उसके जो हल्के फुल्के होते भी हैं ना, तो वो शुरू के अंदर होते हैं और वो कवर अप हो जाते हैं। तो इसको लेके ना फोबिया क्रिएट नहीं करना। अगेन अब ये एक फोबिया होता है कि हमें उसकी आदत ना पड़ जाए, हमसे छूटेंगे नहीं। तो इसके अंदर दो कैटेगरीज होती हैं जो डिप्रेशन के लिए या anxiety के लिए जो मेडिसिन होती हैं। एक होती हैं जो रीअपटेकर्स होती हैं, आपके केमिकल जो ब्रेन केमिकल्स होते हैं सेरोटोनिन या डोपामाइन, जो रीअपटेकर्स होती हैं उनकी आपको आदत नहीं पड़ती, ठीक है, और वो ही मेनली काम कर रही होती हैं। वो आपको लॉन्ग टर्म के लिए कोई भी जो है ना डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर सकता है, तो वो आप लेते रहो और उससे अगेन कंसल्ट करके आपने उसको छोड़ोगे, आपको कोई वो आदत नहीं पड़ेगी उसकी, क्योंकि वो ऐसी है ही नहीं है कि जिसकी आदत पड़े। हाँ, आपको समटाइम्स जो है ना वो टेम्परली रिलैक्स करने के लिए आपको वो मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। वो ऐसी होती हैं कि कुछ लोगों को जो है ना वो उसकी आदत पड़ जाती है कि जी हम बस रिलैक्स रहें रिलैक्स रहें, बट वो भी मेरे केस के अंदर तो इस तरह के मेरा दिल ही नहीं करता वो लेने को।
हाँ, जब तक मुझे ज़रूरत थी, मुझे नींद की इशू है जब मैं, मैं, मैं उसको लेता ना, तो डॉक्टर्स भी आपको अमूमन यही कहते हैं कि थोड़े से बाद इसको छोड़ देना, और आपको भी, क्योंकि आप खुद थके होने चाहिए कि आपकी बॉडी अगर हर वक्त जो है ना वो डल है, रिलैक्स है, आप स्पोर्ट्स नहीं खेल पा रहे हो, आप एक्टिव लाइफ नहीं गुजार पा रहे हो, ठीक है, तो आप खुद एक टाइम पे कहते हो कि यार नहीं यार मेरे इतने डल मसल्स मुझे चाहिए नहीं है, मुझे एक्टिविटी रिक्वायर्ड है। आप खुद कहते हो यार बस ठीक है जान छोड़ो। तो इन शॉर्ट कुछ भी नहीं होता, थोड़ा सा बस ख्याल रखना है। अगेन ये जो टेम्परली आपको डॉक्टर खुद ही बता देंगे कि थोड़े से बाद छोड़नी है, इनका ख्याल रखना है थोड़ा सा। और इन मोस्ट केसेस तो आपको वो वैसे ही वो खुद ब खुद ही है ना वो जो रीअपटेकर्स होती हैं, जैसे ही वो सेटल इन होती हैं आपकी वो खुद ब खुद छूट जाती हैं, इसलिए इश्यूज़ नहीं होते। और इनको छोड़ना तो अगेन कोई मसला ही नहीं है। तो अगेन वो कहते हैं ना कि विड्रॉल इफेक्ट्स हो जाते हैं या विड्रॉल के जो है ना वो चीज़ें तंग करती हैं, उसका जो है ना वो ट्रस्ट मी अगर आप प्रॉपर तरीके से उसको आहिस्ता आहिस्ता जाने दें तो वो बड़े मिनिमाइज़ उसके हो जाते हैं, और इन इन सम केसेस तो आपको पता भी नहीं चलता, ठीक है। तो इसलिए अगेन डरने वाली कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगे और आपका डॉक्टर समझे कि आपको जो मेडिसिन चाहिए तो आप इससे इस चीज़ को लेके anxiety क्रिएट नहीं करनी, एंग्शियस नहीं होना, ठीक है। तो रिलैक्स रहना है आप, बस वो जो है ना मेडिसिन जिस तरह डॉक्टर कह रहा है उसको उस तरह यूज़ करो, अल्लाह खैर करे, लाइफ जो है ना वो बेहतर होती जाएगी। अच्छा, मैं से इस तरह ये उन्हीं के मेरे ख्याल सिस्टर का ये एक सवाल है कि मेडिटेशन करने का तरीका बताएं। मैंने बहुत दफ़ा जो है मेडिटेशन के जो है ना वेज बताए हैं। मेरे नज़दीक मेडिटेशन कोई ऐसी जो है ना वो चीज़ नहीं है कि आपको उसके लिए कोई स्पेशली ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है या आपको स्पेशली कहीं पे बैठ के तो बड़ा कोई ना वो कोई चिल्ला सा काटना है या कोई मंत्र शंत्र पढ़ना है, ठीक है। सबसे आसान तरीन मेडिटेशन तो यही है कि आप इस टाइम बैठे हो, आप जो सांस ले रहे हो इसको देखना शुरू कर दो। इससे आसान मेडिटेशन तो है ही कोई नहीं, ठीक है। इस हवा को आप फील कर रहे हो अंदर जाते हुए और इसको बाहर आते हुए, इसको बैठ के फील कर रहे हो दो मिनट के लिए, चार मिनट के लिए। आपको अगर इसके अलावा कोई सोच नहीं आ रही, आपका फोकस यहाँ पे है इस सांस के अंदर, और आप सिर्फ इसको ही देख रहे हो और आपको और कुछ नहीं, उस दो दो सेकंड ही क्यों ना हो, एक मिनट ही क्यों ना हो, कि जिसमें आप सिर्फ सांस को देख रहे हो आते जाते हैं और आपको कुछ नहीं याद, आपको कोई नहीं पता कि आपने कितने आज पैसे कमाए हैं, आप आपकी कौन सी पोजीशन आई है एग्जाम्स में, आपका कुछ कुछ भी नहीं आपको याद। उस दो लम्हे के लिए आप पूरी तरह से माइंडफुल हो और अपने सांस को देख रहे हो। इसका मतलब है कि आपकी जो जो मेडिटेशन है वो फ्रूटफुल भी गई है। आप डिस्ट्रैक्ट होते हो, दोबारा याद आइए, दोबारा सांस पे फोकस कर लो। इसी तरह थोड़ा सा आगे जो मतलब मज़ेदार अगर आपने काम करना हो मेडिटेशन में, तो नेक्स्ट स्टेप ये है, जिस तरह सांस को देख रहे हो, नहीं मतलब आपके फेफड़े अपना काम कर रहे हैं, वो अपने अंदर ऑक्सीजन लेते हैं बार बार, उसका काम है। इसी तरह आपका दिमाग का एक काम है, वो थॉट्स क्रिएट कर रहा है। आप बैठ के इस तरह थॉट्स को देखना शुरू कर दो। मैं एक आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जा जाके एक एग्जांपल जो है ना वो देने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेडिटेशन मेरे लिए, मैं क्यों समझता हूँ कि बड़ी ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि ये हमें चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना सिखाती है, देखना सिखाती है। हम बीइंग अ मुस्लिम एक बात बोलते हैं कि इस्लाम अशरफ, जो इंसान है ना वो अशरफुल मखलूक़ात है, कि सारे जितने भी जानवर जिन परिंद सारों से जो है ना अफजल इंसान है। और मैं हमेशा सोचता था कि यार मार रहे हैं, वढ़ रहे हैं, पता नहीं क्या कुछ करी जा रहे हैं, इनसे तो जो जानवर हैं, ये कोई इंसान, इंसानों ने कोई मतलब कोई कोई अखलाकियात इनके अंदर तो है नहीं। इससे अच्छा तो जो जान, वो मैंने बहुत ज़्यादा असल में मुझे शौक़ भी है ये वाइल्डरनेस और ये कहते हैं जंगल, ये जो लाइफ है सारी इंसेक्ट्स की लाइफ के ऊपर इतनी इतनी मज़े की डॉक्यूमेंट्रीज हैं, वो सारी देखने का। मैं अक्सर कहता हूँ कि वो ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड हैं हम लोगों के निस्बत, हम तो इंतहाई जाहिल हैं, लालची नहीं कौन से। तो मैं हमेशा सोचता था कि फिर भी किस तरह हो सकता है कि हम अशरफुल मखलूक़ात हैं। आज मुझे समझ आती है कि हम अशरफुल मखलूक़ात क्यों हैं इस कायनात के अंदर। अब कई दफ़ा पोस्टें आती हैं, सॉरी मैं थोड़ा सा ड्रैग करूँगा इसको, उस बात को सुनना इंटरेस्टिंग बात लगेगी शायद, हो सकता है आप एग्री ना करते हो, मुझे ज़रूर बताना आप कमेंट में कि एग्री करते हो या नहीं करते। कई दफ़ा पोस्ट मैंने देखी सोशल मीडिया के ऊपर, उधर लिखा होता है कि अगर दुनिया के अंदर से शहद की मक्खियाँ हटा दी जाए ना तो दुनिया तबाह हो जाएगी, दुनिया चल नहीं सकती। उनका इतना ज़रूरी रोल है इस पूरे इकोसिस्टम को चलाने के लिए। पर हाँ, अगर दुनिया में से इंसान गायब हो जाए तो ये पूरी दुनिया का इकोसिस्टम बड़ा ज़बरदस्त हो जाएगा, जिन परिंद, आबो हवा इतनी अच्छी हो जाएगी, इसने इतना गंद डाला हुआ है। तो पॉइंट इज़, फिर इस दुनिया का क्या फ़ायदा है, इस कायनात का ही क्या फ़ायदा है अगर इंसान नहीं है।
पॉइंट ये है, ये जितने भी फिलोसफर्स हेगल वगैरह जितने जितने गुजरे हैं, उनके जो मेन मेन पॉइंट जो है ना वो हमेशा यही रहे हैं कि हम सेंटर ऑफ द यूनिवर्स हैं। वो किस तरह? क्योंकि हम ऑब्जर्वर हैं, इस कायनात को ऑब्जर्व करने वाले। इतनी अजीम कायनात, इतनी बड़ी, इतनी कॉम्प्लिकेटेड और इतनी खूबसूरत, फैसिनेटिंग। ये जो वर्ड्स मैं बोल रहा हूँ, मैं इसको ऑब्जर्व करके बोल रहा हूँ। अगर ये ऑब्जर्वर ही नहीं होगा, क्या फ़ायदा है इसका? कोई पॉइंट नहीं है इसके होने का। तो इस कायनात का मैं हिस्सा हूँ और इसका मैं वो हिस्सा हूँ जो कॉन्शियस रखता है और जो इसको खुद ऑब्जर्व कर सकता है। तो मैं बहुत इम्पोर्टेंट रोल हूँ इसका। ऑब्जर्वर गायब हो गया, फिर ऑब्जर्वर के बगैर क्या है? मतलब ये कोई पियानो पड़ा हुआ है या कोई चीज़ है, मोबाइल है, इसको यूज़ करने वाली कोई नहीं है, इसके होने का क्या फ़ायदा है? इसको देखने वाला कोई नहीं है, यूज़ तो छोड़ दो, इसके होने का क्या पॉइंट, पॉइंट क्या रह जाएगा? तो बड़ा जो ना वाकई फिर मुझे एहसास हुआ कि हम इतने इम्पोर्टेंट हैं, पर अनलेस और अनटिल हम ये कॉन्शियस रखते हों, हम चीज़ों को ऑब्जर्व करते हों, तो हम अशरफुल मखलूक़ात हैं। आम जिन परिंदे हैं वो कॉन्शियस नहीं रखते, कोई परिंदा कोई मछली वो इनलाइटेंड नहीं हो सकती, इंसान हो सकता है। और बात है कि इंसान अपनी जहालत में अगर वो जाहिल है तो वो जानवरों से भी बदतर है। तो मेडिटेशन जो है ना वो हमें वो ऑब्जर्वर बनना सिखाती है कि आप किस तरह ऑब्जर्व करते हो। देखा नहीं, हम कायनात को देखते हैं, हम सुभान अल्लाह, पहाड़ों पे जाते हैं, हम सामने कोई ऐसा मंज़र देखते हैं, सडनली सब कुछ भूल जाते हैं, कहते हैं कितना खूबसूरत मंज़र है। वो वो सडनली आपका वो ऑब्जर्वर जागा है, उसने कहा कि सुभान अल्लाह, प्रेज कर रहे हैं, क्या खूबसूरत क्रिएशन है खुदा तेरी। तो ज़ाहिर है उस ऑब्जर्वर का एक रोल है और उस रोल को बनाने के लिए मेडिटेशन बड़ी ज़रूरी है। खैर दोबारा क्वेश्चंस पे आते हैं। अच्छा, एक और क्वेश्चन है, क्या चिकन ज़्यादा खाने से anxiety हो सकती है, जैसे विटामिन्स की कमी? Please answer me.
मेरा पर्सनल ख्याल है कि ऐसा नहीं है कि चिकन ज़्यादा खाने से, पर हाँ फास्ट फूड खाने से आपको होगी anxiety, कोई तली हुई चीज़ें खा लेने से, इस तरह की चीज़ें खाने से, वो बेशक वो फिर चिकन तो उधर भी होता है, वो वो अगर आप खाओगे ना आपको प्रॉब्लम होगा। घर में जिस तरह मैं तो खुद anxiety का जो पीरियड था मोस्टली शोरबा वगैरह जो है ना वही यूज़ करता था चिकन का। वो आपकी मर्ज़ी है, आपने वो साथ बोटी छोटी लेनी है तो वो आप वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन हो तो मतलब फिर तो बिल्कुल ही सीन और है। तो अगर <coughs> वेजिटेरियन हो नॉन वेज हो तो आप सुकून से करते हैं, उसका शोरबा यूज़ कर सकते हो अगर दिल करे तो, साथ बोटी वगैरह ले ली तो कुछ नहीं होता। विटामिन्स की अमूमन anxiety में कमी हो जाती है, उसके लिए मैं तो हमेशा रिकमेंड करूँगा कि आपको मल्टीविटामिन्स लेने चाहिए, स्पेशली जो है ना जो विटामिन डी है वो बहुत ज़्यादा तंग करता है। आ, अच्छा ये था कि नींद से डर क्यों लगता है? रात को नींद नहीं आती, दिन को आती है, सर भारी हो जाता है, डिप्रेशन की वजह से होता है। और वीडियो में समझाना, रात जो है ना वो हमने शुरू से ही इस उससे रिलेट किया हुआ है, एक बड़ी टैबू नुमा डरावनी किस्म की चीज़ें हैं ना। और वैसे भी रात जो है ना उसके अंदर लिविंग फीलिंग नहीं है, क्योंकि वो सोने के लिए है, वो रेस्ट करने के लिए है, और इंसान को वो चाहिए। पर जब आप एंग्शियस हो, डरे हुए हो, सडनली रात जो है ना आपको ओवर एंग्शियस कर देती है। इसलिए जितने भी लोग हैं जिनसे मैं बात करता हूँ उनमें से मोस्टली लोगों को नाइट anxiety ही है। और उनकी जब बात करेंगे वो कहते हैं जैसे ही मगरिब का टाइम गुजरता है ना तो दिल बैठना शुरू हो जाता है, एंग्शियस फीलिंग होती है। और सडनली कहते हैं, और सडनली उसकी कोई रीज़न भी नहीं होती, उसके रीज़न पीछे ये है कि एकदम से जो हिलजुल चल रही है, बच्चे ये बाहर खेल रहे हैं, परिंदे चहचहा रहे हैं, ये इर्द गिर्द एक सब इतनी ज़िंदगियाँ फिर रही हैं, सपोर्ट मिलती है हमें, ढेर सारी आवाज़ें आ रही हैं, बंद हो जाती हैं, डर जाते हैं। तो इस तरह कई लोग हैं, मैं मेरा अपना बहुत बड़ा पीरियड इसी तरह ही गुजरा कि जैसे सुबह होती थी सुकून से नींद आ जाती थी। मेरी तरफ से शायद <laughs> ये इतनी रूटीन भी ख़राब रही है। तो अब ये अलग है, जिस टाइम बस हुआ जाके सो गए, जिस टाइम सर भारी हुआ लेट के जाके सो गए। पर उस टाइम मुझे अच्छी तरह याद है जब सारे उठ जाते थे सुबह, मुझे दोबारा होता था कि बस अब मैं सिक्योर हूँ, मुझे कोई लेके जा। अब जिस तरह मुझे anxiety इतनी शदीद होती थी कि घर इतना शदीद पैनिक हो रहा होता था, तो जैसे ही मुझे डॉक्टर के पास लेके जाते थे, मैं उधर वेटिंग में बैठा रहता था, कोई पैनिक नहीं, घर बुरा हाल है, उधर भी कुछ नहीं है कि डॉक्टर भी नहीं है या मुझे कोई दवाई दी हो, बस वो वेटिंग में बैठा हूँ, मुझे पता है अंदर जाऊँगा मुझे डॉक्टर संभाल लेगा। सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिलती है हमें। इसी तरह घर वाले सारे फिर रहे हैं, अब घर में कोई चला जाए ना, ठीक है, मुझे इतना अच्छी तरह याद है घर वालों ने कहीं चले जाना होता था, मुझे मौत पड़ जाती थी, साथ जाके जा नहीं था सकता, सकता मैं, ट्रैवलिंग से मौत पड़ती थी। और घर जब मैं अकेला रहूँगा मुझे उससे मौत, मुझे मैं मुझे तो मर जाऊँगा, मुझे तो हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा, तो कोई होगा ही नहीं यहाँ पे, कोई बीमारी नहीं है, बट फिर भी मुझे कुछ हो गया तो हॉस्पिटल कौन लेके जाएगा। तो वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिलती है कि आप जब हम देखते हैं अच्छा सारे इर्द गिर्द फिर रहे हैं, ये back of the mind mostly चल रही होती हैं चीज़ें। तो ये एक बहुत बड़ी रीज़न है कि हमें डर लगता है इस चीज़ से। तो जैसे जैसे anxiety कम आएगी तो ये चीज़ ठीक होती जाएगी। और anxiety कम करने के अगेन वही तरीके हैं, डाइट ठीक रखो, एक्सरसाइज करो। एक्सरसाइज करते हो ना, आपको मसल्स के अंदर थोड़ी सी आती है एनर्जी फ्लोट करती है, आपको एक मेंटली स्ट्रेंथ भी मिलती है। हमें देखा जाएगा यार, कुछ होगा देखा जाएगा, मैं देख लूँगा। वो आपको मसल्स जो है ना वो एक बड़े पॉजिटिव दिमाग को साइंस भिजवा रहे होते हैं। तो इसलिए बड़ा ज़रूरी है आपका फिज़िकल एक्सरसाइज भी करना, ठीक है। तो इस चीज़ को लाजमी अपनी लाइफ के अंदर रखें। अच्छा, फिर एक बड़ा प्यारा क्वेश्चन था कि सेल्फ स्पीकिंग का anxiety से कोई ताल्लुक है? बेसिकली ये हमारे अंदर क्यों आती है, मतलब ज़्यादा सेल्फ स्पीकिंग हार्मफुल है। तो वैसे तो मैंने रिस्पॉन्ड किया था, बट मैंने कहा ये मैं ना इधर भी इसके ऊपर बात करूँगा। आप जिस तरह हम ओसीडी का शिकार हो जाते हैं, हर वक्त ना अंदर एक चैटर बैठा होता है, हमें अजीबो गरीब सी थॉट्स दे रहा होता है, कोई सर पैर नहीं होता, मोस्टली नेगेटिव चीज़ें दे रहा होता है। तो अगर तो हमारा चैटर या हमारी जो कंपनी इस तरह के चैटर के साथ है जो हमें डरा रहा है सिर्फ, आगे ये हो जाएगा, आगे ये हो जाएगा, अच्छा तूने इस तरह किया था, तूने इस तरह किया था, पता नहीं मैंने इस तरह तो नहीं करा, मैं कंफ्यूज्ड है, तो वो हार्मफुल है। अगर वो ज़्यादा है ज़रूरत से तो आपको जो है ना उसके लिए काम करना पड़ेगा, आपको माइंडफुल रहने की थोड़ी सी टेक्निक्स यूज़ करनी पड़ेंगी। ज़्यादा अगर एंग्शियस हो आपको डॉक्टर की हेल्प भी लेनी पड़ेगी, अपने आप को काम डाउन करना पड़ेगा। बट अगर, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो सेल्फ टॉकिंग करते हैं, अपने आप को बेहतर करने की कोशिश कर रहे होते हैं, ठीक है, तो वो मतलब अपने आप को हर टाइम ना इन चेक रखते हैं। मुझे ना अच्छी तरह याद है कि मेरे नज़दीक जो है ना, मैं वैसे ज़्यादा कोई ये नहीं तो बाबा बाबे शाबे इस तरह इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा ना वो इतना वर्थ कभी दी ही नहीं। बट मेरी जो अम्मी हैं वो जाते जुते रहते थे, तो मुझे भी ना आज तक वो एक बा मुझे बड़ा वैसे तो मैं मुझे बाबू की तरफ से हमेशा अच्छे अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स ही मिले हैं, सीधी सी बात है। <laughs> मुझे जिस तरह एक कॉम्प्लीमेंट इस तरह जिसके पास भी जाना ना, ज़ाहिर है anxiety के अंदर सारे जाते हैं यार दम दरूद करवाने, मैं भी जाता था तो अम्मी ले जाते थे और हमेशा वो बड़ा ना मुझे तो बड़ा मज़ा आता था, क्योंकि हर एक ने यही कहना कि यार बच्चे नूं नज़र लगी हुई है, यार कितना पता नहीं कितना हसीन हूँ कि मुझे नज़र लगी जा रही बच्चे को नज़र नज़र उतारो जी नज़र उतारो। पर एक जो था ना वो मुझे अभी तक याद है, वो मुझे बड़ा बड़ा पसंद, मैं अपने मेरे नज़दीक वो बड़ा प्यारा कॉम्प्लीमेंट सा था और मुझे बड़ा हुआ भी कि how come he knows ना, तो वो तब मेरी बड़ी आदत भी थी उस चीज़ की। तो उसमें ये था कि उसने कहा कि तू इस बच्चे की ना फ़िक्र ना कर। मेरी अम्मी को कोई बाबा जी थे, मैं मुझे अम्मी ने आके बताया था, मैं उनके पास गया भी नहीं था, तो अम्मी परेशान थे क्योंकि मैं बीमार बहुत रहता था वैसे भी। तो अम्मी कहते हैं उन्होंने एक बात की कि इस बच्चे के बारे में परेशान ना हो, ये ठीक ही रहेगा, ये क्योंकि तेरे इस बच्चे की ना एक आदत बड़ी अच्छी है, ये जब भी कुछ गलत कर देता है ना, ये इससे कुछ गलत हो जाता है तो उसी वक्त जाके ना उसकी माफ़ियाँ लाजमी मांगता है। ठीक है, कुछ गलत हुआ है ये सॉरी ज़रूर होगा, खुदा के आगे सॉरी होगा कि मैंने इस तरह क्यों, मेरे से कुछ हुआ है। ठीक है, वो छोटी से छोटी चीज़ भी हो सकती है हमेशा। तो मैं मैं थोड़ा सा शौक भी हुआ था क्योंकि मेरी बहुत ज़्यादा आदत थी, मैं हमेशा बड़ा इस चीज़ को ना वो रखता हूँ क्योंकि मैं सेटिस्फाइड रहना चाहता हूँ अंदर से। मेरे से अगर कुछ गलत हुआ है, क्योंकि हम समटाइम्स हमें पता भी नहीं चलता हम कहीं किसी किसी जगह पे, तो मैं पूरा दिन का ना एक वो हल्का सा कैथार्सिस करता था कि मेरे से क्या कुछ हुआ तो नहीं ऐसा। तो मैं जो जो चीज़ें देखता था कि चाहे मैंने यहाँ यहाँ पे इस तरह क्यों किया है, मेरी इस चीज़ से कोई हर्ट हो सकता था, ये चीज़ <laughs> उस बंदे से माफ़ी मांगू ना मांगू, पर आंखें बंद करके अल्लाह ज़रूर माफ़ी मांगना, अल्लाह जी मैंने माफ़ कर दिया, ये मेरी इंटेंशन ऐसी नहीं थी, मेरे से इस तरह हुआ है, या, या किसी और सेंस में कुछ अगर मेरे से भी कुछ गलत होता है तो हमेशा मैं उसको रेक्टिफाई कर सकता हूँ तो रेक्टिफाई भी करूँगा, या मतलब ये कि मैं उसके लिए सॉरी ज़रूर हूँगा। तो इस तरह आपको अपने आप को ना थोड़ा सा इन चेक करने के लिए आप अगर आप सेल्फ चैटिंग करते हो ना तो this is a good thing, आपको करनी चाहिए। और अच्छा अच्छा इस तरह एक और क्वेश्चन है असलाम भाई, माइंडफुल जो आप बोलते हो इसका असल मतलब जो है ना वो मतलब क्या है?
अच्छा, तो इससे एक सवाल पैदा हुआ कि कैसे करें अल्लाह पाक को याद करने के लिए तो सोच में जाना पड़ेगा, पर सोच में भी क्या सोचें, सब्र करते हैं। अच्छा, माइंडफुलनेस जो मैं इसके ऊपर वैसे काफ़ी दफ़ा बात भी की है। माइंडफुल होना बेसिकली आपका जो आप काम कर रहे हो, जिस लम्हे में काम कर रहे हो, पूरे होश के साथ, पूरी अवेयरनेस के साथ उसको करना माइंडफुलनेस। लोग, अच्छा मेरे साथ ना एक चीज़ है कि मेरे साथ, मैं जब खुद भी साइकाइट्रिस्ट से कभी थेरेपी के लिए जाऊंगा ना, मैं जब उसको बता रहा हूँ कि मेरे साथ ये ये चीज़ें हैं, या कोई काउंसलिंग करवा रहा हूँ, या अब मेरे साथ जब कोई लो, लोग जब बात करते हैं, जो भी मेरी बहनें या भाई हैं, जो भी जो मेरे से इन कांटेक्ट होते हैं, तो जिस टाइम वो मेरे से बात कर रहे होते हैं ना, तो मैं वो मैं नोट कर रहा होता हूँ कि वो वो लम्हा होता है कि जिसमें वो स्पेशली जब शुरू शुरू में वो बात जब वो बता रहे होते हैं अपना सब कुछ, हो सकता समटाइम्स जब मैं उनको बता रहा होता हूँ ना, वो लूज़ कर जाते हैं <laughs> क्योंकि समटाइम्स हो सकता है कि वो वो सुनना ही ना चाहते हैं जो मैं उनको बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर anxiety के अंदर तंग। पर जिस टाइम वो मुझे बता रहे होते हैं ना, वो टाइम बड़ा ज़बरदस्त होता है, क्योंकि फुल इन्वॉल्व होते हैं मुझे बताने के अंदर कि अरसलान भाई ये ये सब कुछ चल रहा है मेरे साथ। उस टाइम ट्रस्ट मी उनको कोई मसला नहीं हो रहा होता जिस टाइम वो बता रहे हैं मुझे, क्योंकि वो पूरी तरह से माइंडफुल है, पूरी तरह से फोकस्ड है कि मुझे इस टाइम क्या क्या चीज़ बतानी है अरसलान भाई को। और यही माइंडफुल सिचुएशन होती है। अब जैसे जैसे वंडर, आप वंडरिंग मोड के अंदर जब होते हैं ना कि आगे क्या होगा, ऐसे क्यों हो गया था पहले, या कहीं पे भी हो सकते हो, आप दोस्तों में बैठे हो, कोई काम कर रहे हो अपना, आप सडनली वो स्पेस के अंदर जा सकते हो जिसके अंदर आप आगे का सोच रहे हो या पीछे का सोच रहे हो। उस वंडरिंग मोड के अंदर जो है ना anxiety क्रिएट होती है। पर जब आप माइंडफुल हो कोई चीज़ करने के लिए, बोल रहे हो, चल रहे हो, सांस ले रहे हो, हम मेडिटेशन करते हैं, ये माइंडफुल एक्सरसाइज ही है ना, पूरी तरह से फोकस्ड होना कि आपको उस काम के अलावा इस टाइम और कुछ नहीं नज़र आ रहा। जैसे मतलब मुझे जब बता बाप बोल रहे होते हैं उनको पूरा फोकस होता है कि मैंने ये चीज़ बतानी है अरसलान भाई को। वो जिस टाइम आप कर रहे हो ना पूरे फोकस से, वो माइंडफुल स्टेट है।
अब आपने देखना है कि आप अपनी लाइफ के अंदर माइंडफुली किस तरह जीना शुरू कर सकते हो। हमारा दिमाग जो है ना, इसको चस्के पड़े हुए हैं। ज़्यादा मिर्चें, मिर्च मसाले वाली चीज़ें खा खा के ना, हल्की मिर्च वाली चीज़ आपको पसंद नहीं आती। आपको ज़्यादा डर चाहिए लाइफ में, आप anxiety क्रिएट करते हैं, आपके दिमाग को मज़ा आ रहा है। मौत, बीमारियाँ, तकलीफ़ें, मतलब आगे की ये हो जाएगा वो हो जाएगा, खौफ पैदा कर रहे हैं, दिमाग को मज़ा आ रहा है ये सारा कुछ सोच के। वो उसके अंदर कहाँ सोचेगा कि यार बैठ के आंखें बंद करके सांस देखो, यार स्टूपिड सा काम है, इसमें तो कोई मज़ा ही नहीं है, कोई हॉरर नहीं है, कोई फैसिनेशन नहीं है। आपको घसीट के लेके आना पड़ेगा उसको यहाँ पे कि बहुत आगे निकल गया भाई तू, और तू सिर्फ मुझे डराने के अलावा कुछ नहीं कर रहा है इस टाइम। तो माइंड को थोड़ा सा ट्रेन करना पड़ता है छोटी छोटी चीज़ों पे इसको लगाने के लिए। आहिस्ता आहिस्ता लेके आए इसको, माइंडफुल आप होते चले जाओगे। जो काम कर रहे हो अपना हाथ मूव कर रहे हो, थोड़ी सी होश के साथ कर लिया कि मैं इस तरह भी इस तरह कर रहा हूँ, इस तरह कर रहा हूँ। सांस ले रहे हो होश के साथ, अभी मैंने होश से सांस लेके गया हूँ, मुँह से बाहर निकाल रहा हूँ, कुछ भी नहीं होगा। ये माइंडफुल, इसको माइंडफुलनेस बोलते हैं। अच्छा अच्छा, इस तरह ही एक और इस तरह का क्वेश्चन है कि प्रेजेंट मोमेंट में बंदा कैसे रहे ना। तो आपका जब ये मैं इस तरह माइंडफुलनेस की बात कर रहा हूँ, यही एक वाहिद तरीका होता है कि आप प्रेजेंट मोमेंट के अंदर आते हैं। मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि anxiety के अंदर एक छोटा सा फार्मूला है कि जिसको बोलते हैं one day at a time, एक दिन से आगे का सोचना नहीं है। आप इसको आहिस्ता आहिस्ता खींच के ना one minute at a time ले आओ। मैं इस टाइम बैठा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ, इसके अलावा मुझे और कोई होश नहीं होनी चाहिए। मेरा ये फोकस होना चाहिए मैं किस तरह बेस्ट पॉसिबल वे के अंदर आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ आपके इन सवालों को। ये मेरा प्रेजेंट मोमेंट है, इसको मैं पूरी तरह माइंडफुली आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये प्रेजेंट मोमेंट में रहना है। अगर मैं इस टाइम बैठ के सोचूं यार पता नहीं आगे मैंने ये वीडियो अपलोड करनी है, नेट आ रहा होगा, नेट की स्पीड क्या होगी, पता नहीं टाइम मिलेगा, फिर आ रही है वो उठ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, यार फिर मुझे ये क्या कहते हैं, वैसे नहीं कोई आगे बीमारी आ जाएगी, सारा कुछ ख़त्म हो जाएगा, क्या हो जाए, ये चीज़ें चल रही हैं ना, इसका मतलब आप फ्यूचर का सोच रहे हो, आगे का सोच रहे हो। क्यों? इस टाइम मुझे यही काम करना है, ये सामने ये ये प्रेजेंट मोमेंट में रहना है।
जैसे ही आप डिस्ट्रैक्ट होने लगो, आप प्रेजेंट मोमेंट के अंदर हो, कुछ लिख रहे हो, सडनली आपने दो मिनट बाद से देखा कि आप तो सोच रहे हो कि यार वो ये असाइनमेंट देनी है, पता नहीं अप्रूव होगी नहीं होगी, वापस आओ प्रेजेंट मोमेंट में, देखी जाएगी वो बाद में देखेंगे, जब वो मोमेंट आएगा तो आप उसको देखेंगे, अभी बैठ के लिखनी है असाइनमेंट। तो ये है प्रेजेंट मोमेंट में रहना कि जिसके अंदर आप आगे का सोच नहीं रहे या पहले क्या हो गया था उसको नहीं सोच रहे। और उसका सबसे आसान तरीन तरीका है, अगर आपको प्रेजेंट मोमेंट में नहीं है जिया जा रहा, दिन में जान के बैठ के साइड पे अपने सांस को देखना शुरू कर दो, क्योंकि ये तो चौबीस घंटे चल रहा है ना, ये तो नहीं बंद हो सकता जब तक जिंदा हो, तो जितनी देर तक चल रहा है इसको देखो। ये प्रेजेंट मोमेंट में आना, और यही इलाज है <laughs> anxiety का भी और डिप्रेशन का भी। भाई मैं मेडिकल का स्टूडेंट हूँ लेकिन अपने थॉट्स में फंसे हुए हूँ, इसे इससे कैसे निकलूँ ना। सबसे आसान तरीन तरीका अपने थॉट्स से निकलने का ये है, उनको देखना शुरू कर दो बस। रोड के साइड पे बैठ के गाड़ियाँ देख रहे हो ना, इस तरह साइड पे बैठ जाओ या अपने दिमाग के अंदर एक थर्ड आई क्रिएट कर लो कि ये मतलब मैं मैं बड़ा फ़नी काम करता हूँ। मैंने जिस टाइम ये मेडिटेशन करनी हो ना, मैं अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करना हो, मैं देखूँ कि यार मैं आजकल बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहा हूँ, तो मुझे उनको सेटल डाउन करना है, तो उनको ऑब्जर्व करना शुरू कर दूँगा। मैं करता क्या हूँ, इमेजिनेट करता हूँ, इमेजिन करता हूँ कि एक छोटा सा, मतलब ये तो अरसलान है ना, एक छोटा सा अरसलान यहाँ पे आके बैठ गया है, ठीक है। अब वो अरसलान जो है ना, वो मेरे दिमाग के अंदर जितनी भी थॉट्स आ रही है ना, उसको यहाँ पे बैठ के देख रहा है। वो इस तरह करके बैठ के और देख रहा है। अब जो थॉट्स आ रही हैं वो देखता जा रहा है, गायब हो जाएगी। अब जैसे ही वो थॉट अरसलान देखता है ना, वो थॉट गायब हो जाती है। करके देख लेना आप लोग। दूसरी आएगी, उसको भी इस तरह ही देखते रहना। I know आप डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे थोड़ी देर बाद, दोबारा याद आएगा कि अच्छा मैंने थॉट्स को ऑब्जर्व करना, दोबारा बैठ जाओ। जज ना करना कि यार ये किस किस्म की थॉट है, ये किस किस्म की सोच मैंने सोची है, इसको मैंने क्या करना है। नहीं, जज नहीं करना, बस बैठ के देखते रहना है। वो देखने देखने में आप देखना, वो जो इतनी स्पीड लगी होगी ना थॉट्स की, वो ऐसे कम होती जाएगी, कम होती जाएगी, कम होती जाएगी। इन दी एंड अब एक टाइम आएगा देखोगे कि यार अब देख देखने वाला रह, रह जाएगा, पर सामने कुछ दिखाई नहीं देगा, थॉटलेस हो जाओगे आप। ट्रस्ट मी, कुछ सेकंड के लिए ही सही, पर आप थॉटलेस हो जाओगे और वो काम डाउन हो जाती हो आप। तो ये करके देखना है, बड़ा बेहतरीन टेक्निक है जो है ना इससे निपटने की।
अच्छा अच्छा एक और क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन है, मैं बाकी बाद में लूँगा, बड़ी मेरा ख्याल है कि लंबा हो जाएगा काम। भाई ऐसा फील होता है जैसे मेरा दिमाग सोया हुआ है, सुबह को कुछ बेहतर होता है, जब शाम होने लगती है, अंधेरा होने लगता है तो मज़ीद घबराहट और दिमाग आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, पागल हो, और मुझे डर है कि मैं पागल हो जाऊंगा, तवाज़ुन खो दूंगा, अपना ही कोई काम करने दिल करता है और चाहता है सो जाऊँ। दिखाया ऐसा डिप्रेशन, मेडिटेशन, मेडिसिन देते हैं, कुछ दिन मेडिसिन ली तो ठीक रहा, फिर ऐसे ही फील हो रहा है दिमाग। अच्छा, एक तो मेडिसिन जो है ना, डॉक्टर से कंसल्ट किए बगैर कभी खुद से ना छोड़िएगा। मैं दोबारा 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 जो है ना ये इस चीज़ ये Disclaimer देता रहता हूँ बैठ के, ठीक है, कि डॉक्टर से पूछ के हमेशा जो है ना आपने वो जो भी मेडिसिन दे वो चेंज करना चाहता होगा आपकी कंडीशन को देख के, उसने कोई पोटेंसीज के साथ छेड़खानी करनी होगी, या वो देखेगा कि ठीक हो तो वो आपको विड्रॉ करवाने के लिए क्या देगा, पर ख़ुद से कोई पंगा नहीं लेना आपने, ठीक है। और मैं ये जो रात के टाइम एकदम से होती है, इसको मैंने पहले जो है ना वो किया, पर आखिरी इस क्वेश्चन को लेते हैं कि एक मिनट, हाँ इस क्वेश्चन को लेते हैं कि ये जो डर है ना कि मैं कंट्रोल खो दूंगा, मुझे कुछ हो जाएगा, पागल हो जाऊंगा, इसका बड़ा प्यारा एक हल है कि आपको जिस टाइम ये मैसेज पहुंचे ना कि यार आप पागल तो नहीं हो जाओगे, फेंट तो नहीं हो, अब मतलब इस तरह बड़े इस तरह के और डर होते हैं कि फेंट तो नहीं हो जाएंगे, बेहोश तो नहीं हो जाएंगे, आपको हो जाओ, पागल होने का डर है, हो जाओ पागल, क्या हो जाएगा, सो what, वो इतने पागल और फिर रहे हैं, मैं भी पागल सी। लोग बड़े टची हैं, उनको होता है कि यार कोई हमें पागल ना समझे, क्योंकि anxiety में समटाइम्स कंडीशन ऐसी होती है, कहते हैं किसी को बता नहीं सकते, वो कहेगा पागल है। स्पेशली कोई बाहर जिस तरह रहते हैं लोग, वहाँ पर ज़्यादा लोग जो है ना इस चीज़ को लेके क्यूरियस होते हैं। इधर तो खैर सारे ही एक जैसे फिर रहे होते हैं, बट स्टिल मेरे जैसे बंदे को कोई यार ये कोई पागल है, ठीक है, सो what, हूँ पागल, और अगर मुझे हो गया मैं पागल हो जाऊँगा तो हो जाऊँगा पागल, फिर क्या है। ये ये सोच आपके अंदर जिस टाइम आ जाएगी ना, आप पागल नहीं हो सकोगे, क्योंकि ये बड़ी पावरफुल स्टेटमेंट है।
कि आपको फ़र्क ही नहीं पड़ता। anxiety हमेशा मैंने बोला वो ऐसी बला है कि उसको आप जितना फीड करोगे ना वो उतनी बड़ी होती जाएगी। फीड करना ही नहीं, वो मुझे डरा रही है कि यार तू पागल हो जाएगा। अब मैं जैसे डर जाऊँ यार नहीं मैं पागल नहीं होऊंगा, मैं कोशिश करता हूँ इसको कंट्रोल करने की, वो तो और डरती जाएगी और एंग्शियस करती जाएगी आपको। उसको किल करना है, उसको अपने जड़ से ही काटना होगा, यार ठीक है पागल हो जाऊँगा, पागल हो जाऊँगा, सो व्हाट। ये आपका सोचना है, anxiety उधर ही हार मान जाती है। वही इत, ये इतनी पावरफुल स्टेटमेंट है। और अगेन पीछे बैक ऑफ द माइंड आप शायद डरे होगे ये बोल के भी कि सो व्हाट क्या हो जाएगा, बट अगेन इसको आपने, मेरी कल बात हो रही थी, मैं यही बात बोल रहा था, मेरे भाई हैं एक, तो उनसे मैं यही कह रहा था कोई नहीं, जिस तरह आप कब्रिस्तान में रात को जा रहे होते हो, आप डर जाते हो, या रात को किसी गली, सुनसान गली में गुजर रहे हो, आपको डर लगता है कि यार सुनसान सी गली, तो आप एक काम करते हो, आप कुछ गुनगुनाने लग जाते हो, हम्म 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 हम्म, या कुछ सीटी बजाने लग जाते हो। क्यों? इस आवाज़ से ना हमें एक ढारस मिलती है कि कुछ है साथ, सपोर्ट मिलती है हमें उस शोर से, उस आवाज़ से। हमें अपनी आवाज़ जो है ना वो एक एहसास देती है कि आप अकेले नहीं हो, कुछ नहीं, हमारा डर कम हो जाता है। सेम इज़ द केस, अगर अंदर से डरे भी हुए हो ना आप, जिस तरह हमें मौत का डर आ जाता है यार मर तो नहीं जाऊंगा, वो कहो उस टाइम सो व्हाट, मर जाओगे तो मर जाओगे, पीछे डर लगेगा, कोई मसला नहीं है, बट आपकी ये जो आवाज़ है ना, ये जो स्टेटमेंट है, ये आपको एक पावर देती है, एक एनर्जी देती है। इसको बार बार दोहराते रहोगे, एक टाइम आएगा आपका वो डर खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आज की जो ये QnA सेशन है हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए। और बाकी आप सबको अगेन रमज़ान मुबारक, अल्लाह हाफिज़।